नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। राज्यपाल के अधिकारों में कटौती को लेकर घमासान मचा हुआ है, जहां सत्तापक्ष का कहना है कि सरकार के फैसले को लेकर गलतफहमी फैलाई जा रही है। वहीं भाजपा का कहना है कि विश्वविद्यालयों में कुलपति पद पर सचिन वाझे जैसे किसी व्यक्ति को नियुक्त करने के लिए यह अधिकार अपने पास लिया है। दूसरी तरफ शिवसेना विधायक प्रकाश सुर्वे ने पुलिस में शिकायत की है कि फर्जी तरीके से बनाई गई अश्लील वीडियो के जरिए उन्हें ब्लैकमेल कर जबरन वसूली की कोशिश की गई है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र में बैलगाड़ी दौड़ फिर से शुरू करने की अनुमति दे दी है। जी हां, इस फैसले के बाद पूरे राज्य में जश्न का माहौल है। इसी बीच प्रदेश के परिवहन मंत्री अनिल परब ने हड़ताल में शामिल एसटी के कर्मचारियों को एक बार फिर कड़ी कार्रवाई के लिए चेतावनी दी है। तो, तो पुणे में मनसे कार्यकर्ताओं की बैठक राज ठाकरे ने साफ किया कि आगामी मनपा चुनाव में भाजपा के साथ कोई गठबंधन नहीं होगा, इसलिए पार्टी संगठन को मजबूत करे, उसी दम पर आप जीत कर आएंगे। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने कहा कि राज्य सरकार ने राज्यपाल के अधिकारों में कोई कटौती नहीं की है। सरकार के फैसले को लेकर गलतफहमी फैलाई जा रही है। राज्यपाल ही विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति करेंगे। दरअसल केंद्रीय विश्वविद्यालयों में कुलपतियों की नियुक्ति के लिए केंद्र सरकार की ओर से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को सिफारिश भेजी जाती है। राज्य सरकार ने केंद्र सरकार की इसी प्रक्रिया को अपनाया है। उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने भी कहा कि विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति में राज्य सरकार का हस्तक्षेप नहीं होगा। उन्होंने कहा कि चयन समिति कुलपति पर नियुक्ति के लिए राज्य सरकार को पांच नामों की सिफारिश करेगी, जिसमें से दो नामों को सरकार राज्यपाल के पास भेजेगी। इसके बाद राज्यपाल कुलपति पद पर नियुक्त होंगे। कुलपति के लिए राज्यपाल के पास ही अंतिम फैसला लेने का अधिकार होगा। दूसरी तरफ भाजपा विधायक आशीष शेलार ने कहा कि विश्वविद्यालयों के कुलपति अब युवा सेना के किचन कैबिनेट में तय किए जाएंगे, क्योंकि राज्य सरकार ने विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति का अधिकार राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से अपने पास ले लिया है। शेलार ने दावा किया कि सरकार ने विश्वविद्यालयों में कुलपति पद पर निलंबित पुलिस अधिकारी सचिन वाझे जैसे किसी व्यक्ति को नियुक्त करने के लिए यह अधिकार अपने पास लिया है। शिवसेना विधायक प्रकाश सुर्वे ने दहिसर पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज कराई है। मागाठाणे इलाके से विधायक सुर्वे ने अपनी शिकायत में पुलिस को बताया कि फर्जी तरीके से बनाई गई अश्लील वीडियो के जरिए उन्हें ब्लैकमेल कर जबरन वसूली की कोशिश की गई है। उन्होंने बताया कि जनप्रतिनिधि होने के नाते वे सभी को फोन उठाते हैं और व्हाट्सएप पर भी लोगों को जवाब देते हैं। इसी साल 11 नवंबर को सुर्वे को एक अनजान नंबर से व्हाट्सएप संदेश आया, जिसमें लिखा हुआ था, हेलो कैसे हो।
तेरह नवंबर को फिर उन्हें संदेश आया जिसमें नमस्ते लिखा हुआ था। सुर्वे ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर 16 नवंबर को उन्हें संदेश आया जिसमें लिखा था, नमस्कार, क्या हुआ? इसके बाद उन्हें उसी नंबर से एक वीडियो कॉल आया। पहली बार तो उन्होंने फोन नहीं उठाया, लेकिन दूसरी बार उठा लिया। लेकिन वीडियो कॉल रिसीव करते ही सुर्वे हैरान हो गए, क्योंकि सामने दूसरी ओर से एक महिला अश्लील हरकत करती नजर आ रही थी। सुर्वे ने पुलिस को बताया कि उन्होंने तुरंत फोन काट दिया, लेकिन सुर्वे को वीडियो मिला जिसमें वे अश्लील हरकत करती महिला के साथ स्क्रीन पर नजर आ रहे थे। इसके बाद उसी नंबर से एक पुरुष ने फोन किया और सुर्वे को वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करने की धमकी देकर पाँच हजार रुपए की मांग की। इसके बाद सुर्वे ने दहिसर पुलिस स्टेशन में मामले की शिकायत की। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र में बैलगाड़ी दौड़ फिर से शुरू करने की अनुमति दे दी है। इस फैसले के बाद पूरे राज्य में जश्न का माहौल है। लोगों का कहना है कि राज्य में बैलगाड़ी दौड़ से प्रतिबंध हटने से एक बार फिर यह खेल शुरू हो जाएगा और परंपरा का निर्वहन होगा। प्रदेश की महाविकास आघाड़ी सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट के बैलगाड़ी दौड़ बहाल करने की अनुमति का स्वागत किया है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पशुओं की देखभाल करने वाले किसानों का बैलों पर प्यार जीत गया है। मुख्यमंत्री ने बैलगाड़ी दौड़ शुरू होने के लिए संघर्ष करने वाले पशु प्रेमियों को भी बधाई दी है। उन्होंने कहा कि पशुपालकों और पशुधन पर बेहद प्रेम करने वाले किसानों की बैलगाड़ी दौड़ एक परंपरा है। हमारी संस्कृति में पशुधन को देवता जैसा स्थान दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बैलगाड़ी दौड़ में नियमों का पालन होना चाहिए और पशुओं को क्षति नहीं पहुंचाया जाना चाहिए। जबकि उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा कि बैलगाड़ी दौड़ पर लगी रोक को हटाने के लिए राज्य सरकार ने काफी प्रयास किए थे। यह सरकार के प्रयासों की जीत है। वहीं राज्य के पशुपालन मंत्री सुनील केदार ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने किसानों की मांगों पर सकारात्मक आदेश दिया है। इससे ग्रामीण इलाकों की अर्थव्यवस्था को गति मिल सकेगी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में जलीकट्टू, बैल दौड़ और बैलगाड़ी दौड़ पर देश भर में प्रतिबंध लगा दिया था। यह स्वीकार करते हुए कि पीसी अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन करते हैं। प्रदेश के परिवहन मंत्री अनिल परब ने हड़ताल में शामिल एसटी के कर्मचारियों को एक बार फिर कड़ी कार्रवाई के लिए चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि सरकार कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए सभी विकल्पों पर विचार कर रही है। गौरतलब है कि एसटी कर्मचारियों की हड़ताल के कारण लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हड़ताली कर्मचारी की कई मांगे मान ली गई है, फिर भी वे टस से मस नहीं हो रहे हैं। परब ने कहा कि सरकार की कर्मचारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बिल्कुल इच्छा नहीं है, लेकिन कर्मचारी अत्यावश्यक बस सेवा को रोक नहीं सकते हैं। सरकार हाथ पर हाथ रखे नहीं बैठ सकती है। परब ने कहा कि अब तक एसटी के 10,650 कर्मचारी निलंबित किए जा चुके हैं। धीरे-धीरे अब इन कर्मचारियों को बर्खास्तगी की कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। इसी बीच एसटी महामंडल ने हड़ताल में शामिल और एक सौ उनहत्तर कर्मचारियों को निलंबित कर दिया है। 140 कर्मचारियों के तबादले किए गए हैं। 12 कर्मचारियों की सेवा समाप्त कर दी गई है, जबकि निलंबित कर्मचारियों में से 11 कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया गया है। वहीं 35 कर्मचारियों को कारण बताओ नोटिस भेजी गई है।
एसटी कर्मचारियों की हड़ताल शुरू होने के बाद से अभी तक 10,650 कर्मचारी निलंबित किए जा चुके हैं। सरकार संभवित अगले कदमों पर विचार कर रही है। पुणे में मनसे कार्यकर्ताओं की बैठक में राज ठाकरे ने साफ किया कि आगामी मनपा चुनाव में भाजपा के साथ कोई गठबंधन नहीं होगा, इसलिए पार्टी संगठन को मजबूत करे, उसी दम पर आप जीत कराएंगे। राज ठाकरे ने स्पष्ट कहा कि भाजपा के दम पर आप बड़े नहीं होंगे, खुद ही बड़ा होना पड़ेगा और इसके लिए लोगों के बीच अपनी उपस्थिति साबित करनी होगी। बता दें कि भाजपा शिवसेना गठबंधन टूटने के बाद भाजपा के साथ मनसे के गठबंधन की चर्चा जोरों पर थी। इस मनपा चुनाव में भाजपा मनसे के गठबंधन की चर्चा उफान पर थी, लेकिन मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने इसे सिरे से नकार दिया है। बैठक में शाखा प्रमुख, विभाग उपाध्यक्ष, शाखा उप प्रमुख को प्रवेश दिया गया। राज ठाकरे ने कार्यकर्ताओं की बातें सुनी और पार्टी संगठन को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए यह सुझाव दिया। राज ठाकरे ने कहा कि अब आप वोटर्स के घर घर जाकर मुलाकात करें, जनसंपर्क बढ़ाएं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल कम करें, सब कुछ भूलकर एक साथ काम करेंगे तो पार्टी की ताकत बढ़ेगी, इससे आप जीत सकते हैं। राज ठाकरे ने कहा कि फिलहाल प्रदेश में राजनीतिक अनिश्चितता का माहौल है। गठबंधन को लेकर कई पार्टियों में एक राय नहीं बन पा रही है, इसलिए एकला चलो में ही भलाई है।
स्किन टू स्किन टच मामले में विवादित फैसला देने वाली जज न्यायमूर्ति पुष्पा गनेडीवाला का डिमोशन हो गया है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने उनके नाम की सिफारिश बॉम्बे हाईकोर्ट के स्थायी न्यायाधीश के रूप में नहीं करने का फैसला किया है। वही खबर है कि कर्मचारियों के एचआरए में आने वाले दिनों में कमी आ सकती है। श्रम मंत्रालय जल्द ही नियोक्ताओं को मौजूदा कर्मचारियों के वेतन ढांचे में बदलाव करने की अनुमति दे सकता है। इसी बीच सरकार टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के पुराने कानूनों में बड़े बदलाव की तैयारी कर रही है। उसका कहना है कि औपनिवेशिक काल के नियम आज प्रासंगिक नहीं है, काफी कुछ बदल गया है। उधर महिलाओं को लेकर कांग्रेस के विधायक और कर्नाटक विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष रमेश कुमार ने एक बेहद ही शर्मनाक टिप्पणी की है। हालांकि बाद में उन्होंने माफी मांग ली है, लेकिन बयान को लेकर बवाल थम नहीं रहा। इसके अलावा केरल में ओमिक्रॉन को लेकर हड़कंप मच गया है। वहां एक ओमिक्रॉन संक्रमित युवक कोरोना प्रोटोकॉल को तोड़कर मॉल, रेस्टोरेंट समेत मार्केट में जा पहुंचा। प्रशासन इस युवक के संपर्क में आए लोगों की लिस्ट तैयार करने में जुटा हुआ है। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने न्यायमूर्ति पुष्पा वी गनेडीवाला के नाम की सिफारिश बॉम्बे हाईकोर्ट के स्थायी न्यायाधीश के रूप में नहीं करने का फैसला किया है। गनेडीवाला वही जज हैं जिनके एक फैसले ने काफी विवाद खड़ा किया था। उन्होंने अपने फैसले में कहा था कि अगर पीड़िता और आरोपी के बीच स्किन टू स्किन टच नहीं हुआ तो इसे यौन अपराध नहीं माना जाएगा। उनके मुताबिक यदि आरोपी और पीड़ित के बीच कोई सीधा शारीरिक संपर्क यानी स्किन टू स्किन टच नहीं हुआ है तो पॉक्सो अधिनियम की धारा सात के तहत यौन उत्पीड़न की अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा। हालांकि नवंबर में सुप्रीम कोर्ट ने बॉम्बे हाईकोर्ट की Nagpur बेंच के इन फैसलों को खारिज कर दिया था।
जस्टिस गनेडीवाला वर्तमान में बॉम्बे हाईकोर्ट की अतिरिक्त जज है। कॉलेजियम के इस फैसले का मतलब है कि उन्हें वापस जिला न्यायपालिका में भेज दिया जाएगा। हाईकोर्ट में नियुक्तियों का निर्णय लेने वाले कॉलेजियम में भारत के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना, न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और डी वाई चंद्रचूड़ शामिल है। उन्नीस सौ उनहत्तर में महाराष्ट्र के अमरावती जिले के परतवाड़ा में जन्मे जस्टिस गनेडीवाला को 2007 में जिला जज नियुक्त किया गया था। 2019 में उन्हें Nagpur में बॉम्बे हाईकोर्ट का अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया गया। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की मंजूरी 2018 में उनके फैसले को टालने के बाद आई थी। कर्मचारियों के एचआरए में आने वाले दिनों में कमी आ सकती है, खासकर वे कर्मचारी जो स्थायी रूप से घर से काम करने का विकल्प चुनते हैं, क्योंकि श्रम मंत्रालय जल्द ही नियोक्ताओं को मौजूदा कर्मचारियों के वेतन ढांचे में बदलाव करने की अनुमति दे सकता है। एक शीर्ष सरकारी अधिकारी ने बताया कि श्रम मंत्रालय सेवा शर्तों को फिर से परिभाषित करने के लिए स्थायी आदेश जारी कर सकता है। माना जा रहा है कि घर से स्थायी काम करने वाले कर्मचारियों के वेतन में बदलाव होगा, जैसे एचआरए और प्रोफेशनल टैक्स में और एचआरए में बदलाव का सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव टैक्स पर हो सकता है। एचआरए में बदलाव का सीधा असर कर्मचारी के आयकर भुगतान पर पड़ेगा, जबकि एचआरए में कमी से टैक्स आउटगो के साथ साथ अतिरिक्त ईपीएफ में वृद्धि होगी। यदि कोई कर्मचारी डब्ल्यूएफएच के तहत अपने गृहनगर में जाता है, वर्तमान नियमों के तहत एचआरए के लिए टैक्स छूट कम से कम तीन है। पहला, नियोक्ता से प्राप्त वास्तविक एचआरए। दूसरा, मूल वेतन का 50 प्रतिशत प्लस मेट्रो शहरों में रहने वालों के लिए महंगाई भत्ता और घर में रहने वालों के लिए 40 प्रतिशत। और तीसरा, वास्तविक किराए का भुगतान माइनस मूल वेतन प्लस डीए का 10 प्रतिशत। यदि एचआरए कम कर दिया जाता है और किसी ऐसी चीज से प्रस्तावित नहीं किया जाता है जिसके लिए कर छूट उपलब्ध है, तो कर्मचारी की टैक्स लायबिलिटी बढ़ सकती है। सरकार टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के पुराने कानूनों में बड़े बदलाव की तैयारी कर रही है। दरअसल सरकार चाहती है कि कंपनियों को एक दूसरे में मर्ज होने, विस्तार करने और बिजनेस चलाने में नौकरशाही से ढेरों अप्रूवल लेने की जरूरत न पड़े और भविष्य में उन्हें अदालतों में लड़ने की जरूरत भी न हो। रिपोर्ट के अनुसार दूरसंचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बताया कि सरकार इस तरह के तरीके तलाश रही है कि कंपनियों को बिजनेस से सहूलियत हो। सरकार का लक्ष्य है कि फरवरी 2022 तक नए नियम प्रस्तुत किए जाए। वैष्णव ने औपनिवेशिक युग के भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम का जिक्र करते हुए कहा कि टेलीकॉम अभी भी अठारह में बनाए गए एक अधिनियम द्वारा शासित है, लेकिन चीजें नाटकीय रूप से काफी बदल गई है और इससे जुड़े रेगुलेशन भी 60 से 70 साल पुराने हैं, जो सरकार को इस क्षेत्र पर विशेष अधिकार देते हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी नियमों को पूरी तरह बदलना चाहती है। वैष्णव का मानना है कि भारत के अरबों लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक संपन्न टेलीकॉम इंडस्ट्री की आवश्यकता है। चीन और साउथ कोरिया जैसे देश पहले ही 5G network इस्तेमाल कर रहे हैं। उम्मीद है कि भारत भी अगले साल अक्टूबर दिसंबर तक 5G network launch कर देगा।
महिलाओं को लेकर कांग्रेस के विधायक और विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष रमेश कुमार ने एक बेहद ही शर्मनाक टिप्पणी की है। कर्नाटक विधानसभा में रमेश कुमार ने अध्यक्ष की तुलना रेप पीड़िता से करते हुए एक कहावत कही। कुमार ने अध्यक्ष के लिए कहा कि जब रेप होना ही है तो लेट जाओ और इसके मजे लो। इस बात पर आपत्ति दर्ज करने के बजाय विधानसभा अध्यक्ष विश्वेश्वर हेगड़े कागेरी हंस पड़े। रमेश कुमार का यह बयान तब आया जब विधानसभा में विधायक किसान मुद्दों पर बात करने के लिए स्पीकर से समय मांग रहे थे। स्पीकर विश्वेश्वरा हेगड़े कागेरी ने सवाल किया कि अगर सबको समय देंगे तो सत्र कैसे पूरा होगा। इसके बाद उन्होंने कहा कि जो भी आप लोग तय करेंगे मैं हाँ कर दूंगा। मैं सोच रहा हूं कि हम सबको इस परिस्थिति का आनंद लेना चाहिए। स्पीकर के ऐसा कहने के बाद रमेश कुमार ने उनकी तुलना रेप पीड़िता से करते हुए विवादित बयान दिया और स्पीकर से कहा कि आपकी स्थिति भी ऐसी ही है, इसलिए मजे ले लीजिए। उनके बयान पर स्पीकर सहित अन्य सदस्य एक साथ हंस पड़े। कुमार के बयान की जब चारों तरफ निंदा हुई तो उन्होंने माफी मांग ली। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि विधानसभा में रेप पर दिए गए अपने बयान पर मैं माफी मांगता हूँ। ऐसे गंभीर अपराध का जिक्र मजे के तौर पर करने का मेरा इरादा नहीं था। आगे से अपने शब्दों का चुनाव करते समय मैं सावधानी रखूंगा। केरल में ओमिक्रॉन से संक्रमित युवक कोरोना प्रोटोकॉल को तोड़कर मॉल, रेस्टोरेंट समेत मार्केट में जहां पहुंचा। संक्रमित युवक द्वारा मार्केट घूमने के बाद प्रशासन के हाथ पैर फूल गए हैं। अब प्रशासन इस युवक के संपर्क में आए लोगों की लिस्ट तैयार करने में जुटा हुआ है। प्रशासन के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि संक्रमित युवक मॉल में किन-किन दुकानों में गया और उसके संपर्क में कितने लोग आए हैं। वही जिस रेस्टोरेंट में वह खाना खाया है उसके आसपास कितने लोग वहां मौजूद थे। स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने बताया कि विभाग युवक का रूट मैप जारी करेगा और उसके संपर्क में आए लोगों से अपील किया जाएगा कि वो जल्द से जल्द स्वास्थ्य विभाग से संपर्क करे और कोरोना टेस्ट करवाए। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित होने पर जरूरी प्रोटोकॉल्स का नियम पूर्वक पालन करने बेहद जरूरी है। विशेषज्ञों की माने तो ओमिक्रॉन वेरिएंट काफी तेजी से फैलता है। ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से कई गुना ताकतवर है। बताया जा रहा है कि यह वेरिएंट पूरे समुदाय को एक साथ अपनी चपेट में ले सकता है। देश में कोरोना प्रभावित वाला राज्य केरल ही है। देश में कुल कोरोना आंकड़ों में से आधा से ज्यादा संक्रमित मरीज यहीं से निकल रहे हैं। यहाँ कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर इक्यावन लाख पंचानवे हजार नौ सौ सत्तानवे और मरने वालों का आंकड़ा तैतालीस हजार नौ सौ छियालीस तक पहुंच गया है। ताजा जानकारी के अनुसार देश में ओमिक्रॉन संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर सत्तानवे पहुंच चुका है। अब तक 11 राज्यों में यह संक्रमण फैल गया है।
पूरा ब्रिटेन ओमिक्रॉन से त्राहिमाम कर रहा है। मामले इतने तेजी से बढ़ रहे हैं कि उनकी जांच तक नहीं हो पा रही है।
प्रधानमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री ने लोगों को चेताया है कि इसे हल्के में न ले। वहीं जापान के ओसाका शहर में एक इमारत में आग लगने से 27 लोगों के मारे जाने की आशंका है। मुख्य बाजार में आठ मंजिला इमारत की चौथी और पांचवी मंजिल पर आग लगने की घटना हुई है। इसी बीच खबर है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अपने घर का खर्च तक नहीं चला पा रहे हैं। इसे पूरा करने के लिए वह राजनीतिक सहयोगियों से हर महीने लाखों रुपए उधार ले रहे हैं। उधर सन की तानाशाह के फरमान से उत्तर कोरिया के लोग परेशान हैं। दरअसल उत्तर कोरिया पूर्व नेता किम जोंग इल के दसवीं बरसी का शोक मना रहा है और इस दौरान लोगों के हंसने और रोने पर पाबंदी लगा दी गई है। इसके अलावा भारत के लिए गर्व की बात है कि भूटान सरकार ने पीएम नरेंद्र मोदी को भूटान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का सम्मान नगदक पेलजी खोरलो से सम्मानित करने का फैसला किया है। यह जानकारी खुद भूटान पीएम लोटे शेरिंग ने दी है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बन रही आप हमारे साथ।
कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के कहर से जूझ रहे ब्रिटेन के स्वास्थ्य मंत्री साजिद जाविद ने चेतावनी दी है कि कोविड 19 का यह नया स्वरूप दुनिया के जन स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ा खतरा है। ब्रिटेन में पिछले 24 घंटे में 28,000 मामले सामने आए हैं, जो महामारी की शुरुआत से लेकर अब तक सबसे ज्यादा है। मामले हर दो दिन में डबल हो रहे हैं, इतने तेजी से बढ़ रहे हैं कि उनकी जांच तक नहीं हो पा रही है। ब्रिटेन दुनिया के उन चुनिंदा देशों में से एक है जिसने सबसे पहले कोविड वैक्सीनेशन को शुरू किया था। इसके बावजूद अब आ रहे रिकॉर्ड मामलों ने पूरी दुनिया की चिंता को बढ़ा दिया है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भी लोगों को सचेत करते हुए कहा कि ब्रिटेन में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पहली मौत होने के बाद लोगों में डर है। यह नया स्ट्रेन बड़ी तादाद में लोगों को अस्पताल पहुंचा रहा है। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि लोग ओमिक्रॉन के खतरे को हल्का न समझे। एक नए अध्ययन में दावा किया गया है कि ब्रिटेन में यदि अतिरिक्त नियंत्रण के उपाय नहीं किए गए तो अगले साल अप्रैल तक इस कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से 25,000 से 75,000 लोगों की मौत हो सकती है। नेताओं ने यह चेतावनी ऐसे समय पर दी है जब कोरोना के नए मामले देश में हर दिन रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। गुरुवार को कोरोना के 88,736 मामले सामने आए और पिछले एक सप्ताह में कुल मामलों में चौहत्तर फीसदी की वृद्धि हुई है। जापान के ओसाका शहर में एक इमारत में आग लगने से 27 लोगों के मारे जाने की आशंका है। मुख्य बाजार में आठ मंजिला इमारत की चौथी और पांचवी मंजिल पर आग लगने की घटना हुई। घटना में 28 लोगों की हताहत होने की आशंका है, जिनमें से 27 लोगों के हृदय या फेफड़ों ने काम करना बंद कर दिया है। आग लगने के कारण का अभी पता नहीं चल पाया है और विस्तृत जानकारी का इंतजार है। फुटेज में आग बुझाने के बाद दर्जनों दमकल कर्मियों को इमारत से बाहर आते देखा जा सकता है। स्थानीय मीडिया ने कहा कि इमारत की इस मंजिल पर एक क्लिनिक था जो मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं और जनरल मेडिकल केयर की सुविधाएं देता है।
ओसाका फायर डिपार्टमेंट के एक अधिकारी ने एएफपी को बताया कि आग में घायल हुए 28 लोगों में से 27 के जीवित होने के कोई संकेत नहीं मिले हैं। फिलहाल सभी को अस्पताल ले जाया जा रहा है। करीब 27 दमकल गाड़ियां घटनास्थल पर पहुंची थी। इस दौरान लोगों में भारी अफरा तफरी मची रही। लोग बदहवास स्थिति में इधर से उधर भागते दिखाई दिए। इससे पहले सितंबर में आग लगने का भयानक हादसा इंडोनेशिया की राजधानी के निकट एक जेल में हुआ था। आग लगने से कम से कम 41 कैदियों की मौत हो गई थी, वहीं उनचालीस अन्य झुलस गए थे। इस जेल में मादक पदार्थों की तस्करी से जुड़े अपराधियों को रखा जाता है। अधिकारियों को आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाया था। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अपने घर का खर्च तक नहीं चला पा रहे हैं। इसे पूरा करने के लिए वह अपने राजनीतिक सहयोगियों से हर महीने लाखों रुपए उधार ले रहे हैं। इमरान खान की पार्टी पीटीआई के पूर्व सदस्य सेवानिवृत्त जज वजीहुद्दीन अहमद ने यह खुलासा किया है। वजीहुद्दीन इस खुलासे के बाद से पाकिस्तान में राजनीतिक माहौल गर्म हो गया है। इमरान के करीबी सहयोगियों जहांगीर खान तारीन पर यह पैसा देने का आरोप लगा है। तारीन ने इसका खंडन किया है, लेकिन वजीहुद्दीन अपने दावे पर कायम है। तारीन के मानहानि का मुकदमा करने की धमकी पर वजीहुद्दीन ने पलटवार किया और कहा कि अगर कोई मानहानि का मुकदमा करना चाहता है तो उन्हें निश्चित रूप से ऐसा करना चाहिए, क्योंकि कोर्ट के दरवाजे खुले हैं। वजीहुद्दीन ने यह टिप्पणी एमक्यूएम के ऑफिस में कराची में की, जहां वह अज्ञात कारणों से मिलने गए थे। इससे पहले भी वजीहुद्दीन ने दावा किया था कि तारिन इमरान खान के घर का खर्च चलाने के लिए हर महीने 50 लाख रुपए देते हैं। हालांकि वजीहुद्दीन ने अपने बयान के समर्थन में कोई सबूत नहीं दिया। वजीहुद्दीन के बयान का तारिन ने खंडन किया है और कहा कि उन्होंने इमरान खान के घर बनीगाला को चलाने के लिए एक पैसा तक नहीं दिया है। उत्तर कोरिया शोक मना रहा है। यह शोक है उसके पूर्व नेता किम जोंग इल के दसवीं बरसी का। पूर्व लीडर के निधन के 10 साल पूरे होने पर उत्तर कोरिया की जनता पर 11 दिनों का बैन लगाया गया है। इस दौरान देश के लोग न हंस सकते हैं और न ही शराब पी सकते हैं। सरकारी अधिकारियों ने किम जोंग इल के निधन की याद में लोगों को किसी भी तरह की खुशी न जाहिर करने का सख्त आदेश दिया है। उत्तर कोरिया के क्रूर तानाशाह किम जोंग इल की मौत 17 दिसंबर 2018 को उनहत्तर साल की उम्र में हार्ट अटैक से हो गई थी। उन्होंने 17 साल देश पर शासन किया। उत्तर कोरिया में हर साल यह शोक मनाया जाता है जो 10 दिनों का होता है, लेकिन इस बार उनकी मौत के 10 साल पूरे होने पर यह 11 दिनों का होगा। चूंकि किम जोंग इल की मृत्यु 17 दिसंबर को हुई थी, इसलिए इस दिन कोई भी सामान खरीदने के लिए बाजार नहीं जा सकेगा। सूत्रों के मुताबिक इतिहास में जो लोग शोक के दौरान शराब का सेवन करते या खुशी मनाते पाए गए, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और वैचारिक अपराधी के रूप में सजा दी गई। अधिकारी उन्हें पकड़ कर ले गए और फिर वे दोबारा कभी नजर नहीं आए। खबर के मुताबिक किम जोंग इल के बाद उनके तीसरे और सबसे छोटे बेटे किम जोंग उन ने देश की कमान संभाली।
भूटान सरकार ने पीएम नरेंद्र मोदी को भूटान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान नगदक पेलजी खोरलो से सम्मानित करने का फैसला किया है। यह जानकारी भूटान पीएम लोटे शेरिंग ने दी है। शेरिंग ने कहा कि पीएम मोदी ने पिछले कुछ सालों में बिना शर्त दोस्ती निभाई है और कोरोना वायरस महामारी के दौरान बेहद मदद की है। शेरिंग ने बताया कि उन्होंने पीएम मोदी को एक आध्यात्मिक इंसान के तौर पर देखा है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक भारत और भूटान के बीच महत्वपूर्ण द्विपक्षीय संबंध रहा है। भारत भूटान का सबसे बड़ा ट्रेड और डेवलपमेंट पार्टनर बना हुआ है और उसने देश में कई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को अपनी सहायता प्रदान की है। इसमें से 1020 मेगावाट ताला हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, पारो एयरपोर्ट और भूटान ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन आदि प्रमुख है। कोरोना काल में भारत ने भूटान की हर संभव मदद की है। भूटान को कई लाख कोविड वैक्सीन मुफ्त में दिए गए हैं। बता दें कि 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी ने पहला विदेश दौरा भूटान का किया था। 2019 में दूसरी बार पीएम बनने के बाद भी अगस्त महीने में मोदी ने भूटान का दौरा किया था। हाल के सालों में भारत और भूटान के बीच संबंध लगातार मजबूत हुए हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इन्हीं कारणों से पीएम मोदी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान देने की घोषणा की गई है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।